आपने bread से sandwich बना के खाया होगा, bread पकोड़ा बना के खाया होगा, पर क्या आपने कभी bread से बनी टिक्की खाई है? तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम ले लेंगे 5 ब्रेड, फिर बारी कटे हुई हरी मिर्च, प्यास, मटर, आदा चोटे चमस धनिया पौडर, आदा चोटे चमस जीरा पौडर, आदा चोटे चमस लाल मिर्च पौडर, एक उबलावा आलू, और आदा चोटे चमस हम नमक भी डाल देंगे, फिर इन सभी को अची तरह से मिलाने के बाद, अब हम इसे शेप देंगे, लेकिन इसे शेप देने के लिए मैंने हातों में थोड़ा सा पानी लगा लिया है, ताकि मिक्स्चर हातों से चिपके नहीं, अब मैं तो इसे नॉर्मल टिक्की वाले शेप दे रह फिर दोने साइट से फ्राय करके हम इसे निकाल देंगे